1988 आर्मेनिया में एक भयंकर भूकंप हुआ था। विश्व का सबसे बड़ा भूकंप। लगभग पैंतीस हज़ार लोग मारे गए थे उस भयंकर भूकंप में। एक परिवार का मुखिया, उनके बेटे का नाम ऑर्मेंड, चौथी क्लास में पढ़ने वाला बच्चा, उसके पापा कहते थे, ऑर्मेंड, तुम्हारे लिए ही मैं जी रहा हूँ, तुम्हारे लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। तुम्हें कोई भी समस्या हो, तुम सिर्फ़ मुझे याद करना, मैं तुम्हारे सामने आ जाऊँगा। उस चौथी क्लास में पढ़ने वाले बच्चे ने पूछा, याद करते ही आ जाएँगे क्या? हाँ हाँ याद करते ही आ जाऊँगा। मेरे लिए कौन है? तुम्हारे लिए कौन है? तुम्हारी माँ भी कुछ दिन पहले ही भगवान को प्यारी हो चुकी है। तुम्हारे लिए मैं हूँ, मेरे लिए तुम हो। अगर कोई समस्या हो तो विश्वास करो, मैं तुम्हारी सहायता करूँगा। इसी आशा से वह बढ़ रहा था। एक दिन उसके पापा ऑर्मेंट को स्कूल छोड़कर घर वापस आए, तभी घर पे फ़ोन आया कि एक बहुत बड़ा भूचाल आया है, लगभग पैंतीस हज़ार लोग लापता हो गए हैं या मर चुके हैं। अरे अरे, आज सुबह ही तो ऑर्मेंट को स्कूल छोड़कर आया था मैं। उसे कहा था कि मुझे याद करो, मैं आ जाऊँगा। मेरा बेटा मेरा इंतज़ार करता होगा, सोचकर लंच बॉक्स लेकर भागे। वहाँ अपने बेटे के स्कूल के पास जाकर देखते हैं कि वहाँ स्कूल की इमारत ही नहीं है। पचास फुट नीचे धस चुकी है वो। सब रो चीख रहे हैं, किसी का बेटा नहीं है, पोता नहीं है, बच्चे नहीं हैं। ये जाके कहते हैं, हमारे बच्चे सब तो अंदर हैं, चलो एक साथ मिलकर मदद करें। अन्य सब माता पिता कहते हैं कि हम सरकारी मदद का इंतज़ार कर रहे हैं, कर्मचारियों का इंतज़ार कर रहे हैं, बुलडोजर का इंतज़ार कर रहे हैं। तो ये कहते हैं कि और मेरा इंतज़ार कर रहा होगा, आपके बच्चे आपका इंतज़ार कर रहे होंगे। वो लोग झिझक रहे थे, लेकिन इन्होंने क्या किया जानते हैं? अपने बच्चे के क्लासरूम को ढूंढकर जमा हुए मलबे के ढेर के सामने खड़े होकर बोले, ऑर्मैन, तुम अपनी एक उंगली हिलाओ, मैं जान जाऊँगा, मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं। यह कहकर खोदना शुरू कर दिया। एक घंटा खोदा, दो घंटा खोदा, पर इनसे हो नहीं पाया। तभी वहाँ पुलिस वाले आए और उनसे बोले, सर, आपसे नहीं होगा। आप पुलिस वाले आ गए, आइए मेरी मदद कीजिए, मेरा मेरा बच्चा मेरा इंतज़ार कर रहा होगा। पुलिस वालों ने कहा, हम लोग मशीन का इंतज़ार कर रहे हैं। नहीं, और मैं मेरा इंतज़ार कर रहा होगा। हटिए कहकर फिर से खोदना शुरू कर दिए। छह घंटे, सात घंटे खोदने के बाद भी कुछ नज़र नहीं आया। तभी फायर ब्रिगेड वाले भी आए। फायर ब्रिगेड वाले आके कहते हैं, सर, ये काम आपसे मुमकिन नहीं होगा। आपके खोदने की रफ्तार से हमें नहीं लगता आपका बच्चा ज़िंदा होगा। दो दो दिन का हमें टाइम दीजिए, हम आपके बच्चे की बॉडी आपको रिस्टोर कर देंगे। मैंने अपने बेटे से कहा था, जब तक मेरे शरीर में आखिरी सांस चलेगी, मैं तब तक तुम्हारी मदद करूँगा। आप हटिए, मैं खोद लूँगा। बीस घंटे, तीस घंटे, छत्तीस घंटे बीत गए। गुजरते हुए हर पल के साथ इनकी उम्मीदें भी कम होने लगी। एक छोटा सा बच्चा इतने बड़े मलबे के नीचे दबा रह के कैसे ज़िंदा रह सकता है? इधर उधर देखे तो हाथ, पाँव सब अलग अलग नज़र आ रहे थे। उनकी उम्मीदें खत्म हो गई।
अचानक बारिश होने लगी, पानी मलबे के अंदर घुसने लगा। चालीस घंटे खोदने के बाद भी उनके हाथ कुछ नहीं लगा। एक बड़ा सा पत्थर था जिसे वो हटाने की कोशिश की मगर सफल नहीं हुए। इतनी जल्दी क्या है तुझे? कम से कम तेरा मुँह तो देख लेता। ऐसे बड़बड़ाते हुए कोशिश कर रहे थे। उस बड़े से पत्थर को अपना पूरा दम लगाकर वहाँ से हटा दिए। दुर्गंध का एक झोंका आया अंदर से। अपना पूरा ज़ोर लगा के और मैं चिल्लाए। अंदर से लड़के की आवाज़ आई, पापा, मैं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। मैं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। उन्होंने पूछा कि तुम ठीक तो हो ना? पैंतीस बच्चे अंदर फंसे हुए हैं। मैं सभी स्टूडेंट से यही कह रहा था, सुनो, मेरे पापा की सलामती के लिए प्रार्थना करो, वो हमें कभी नहीं छोड़ेंगे। भूख लगी है, प्यास भी लगी है पापा, आजा, बाहर आजा बोलते हैं। वो लड़का बोलता है, नहीं पापा, पैंतीस बच्चों को पहले भेजता हूँ मैं, और अंत में ही मैं आऊँगा, क्योंकि अभी भी कुछ हो जाता है तो आप मुझे छोड़कर नहीं जाएँगे, इतना विश्वास है मुझे आप पर। ऐसा कहकर पैंतीस बच्चों को बाहर भेजकर फिर वो बच्चा मलबे से बाहर आया था। मैंने किस वजह से ये सच्ची कहानी आपको बताई जानते हैं? क्योंकि हमारे बच्चे हमारा इंतज़ार करते हैं। पापा हमें पढ़ाएँगे, पापा हमारे लिए कमा के लाएँगे। फिर सोसाइटी, वो सोसाइटी हमारे साथ है। सोसाइटी का मतलब क्या है? लोग। लोगों का मतलब क्या है? महत्वता। महत्वता का क्या मतलब है? इसे स्वीकारना, इसे ना स्वीकारना। हम जिस तरह से जानवरों को पालते हैं या बगीचे की देखभाल करते हैं, उस तरह से हम सोसाइटी के साथ व्यवहार नहीं कर सकते। प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी। अगली सोसाइटी सिर्फ़ स्कूल में ही निर्मित होती है, ना कि सड़कों या फिर कारखानों में। इस डीवीडी का मुख्य सार क्या है आप जानते हैं? Let us create a new India, let us create a new generation. आपका बच्चा भी आज का आइंस्टीन बन सकता है। आपके घर में भी एक मदर टेरेसा, एम एस स्वामीनाथन, एक अब्दुल कलाम बन सकता है। वो आपके हाथ में है।